हालो फ्रेंट्स वेल्कम टे यूट्यूब चानल एच्वेसी टेग गैट आज का वीडियो में आम लोग देखने वाला है यह जो सर्वीस वाल है एक एसा ओपरेट करना है और यह कहां कहां लगाई जाता है एड के जो सर्वीस वाल है आप लोग देखा होगा और कम्रसर के सक्षिन में या डिश्चारज में लगा देख है इसको चार पोर्ट होता है यह दो पोर्ट है इसका जो मेंन पोर्ट है यह जो दो प॰ आस्धार मिलिए कमशेंस आघे मिए दूख आपको उष्षिं कर सकते सर डिश्चार्ड प्रेशर ट्रांस्यूसर लगाने का है हाई प्रेशर लो प्रेशर सुच लगाने का है लगा सकता है यह जो दिख रहा है इसका नाम है यह जो राट बाहर निकला है इसका नाम है स्टेम है और यह जो दिखता है इसका नाम है ग्लांड है यह जो वाइट कलर जो दिखता है यह जो इसका ग्यासकत है टफ्रान ग्यासकत है यह ग्यासकत को रोकता है यह जो port है compressor का body में gasket का साथ fix किया रहता है और यह जो port है suction line या discharge line में fix किया रहता है इसमें भी इसका अंदर भी gasket डालने का है यह ताइप के जो wall में तीन position होता है number one front seat position है number two back seat position है number three है cracked position है इसको जो wall को front seat करने के लिए इसका जो stem है यह पूरा clockwise गुमाने का है clockwise में गुमायागा इसको जो wall का position होता है front seat position अभी में जो wall को पूरा तरह front seat करने के लिए इसका जो stem को है clockwise turn करना है पूरा end तक इसको जो stem है turn करना है तो आपका wall का पूरा तरह फरेंट सीट करेगा तो जो ऑल को पॉसेशन इसा रहता है जिसको इस्टेम है पूरा अंदर जाएगा और यह जो वाल है यह पूरा इधर तक ब्लोक हो गया फ्रेंट सीट करेगा तो यह जो दो पोर्ट है कॉंडक्ट में नहीं आएगा यह दो पोर्ट में ग्यास नहीं जाएगा सिर्फ इधर तक आएगा इधर रुकेगा इधर नहीं आएगा सिर्फ यह दो पॉर्ट कॉंडक्ट में रहेगा यह दो पॉर्ट में ग्यास फ्लो जाएगा और यह दोनों कॉंडक्ट में रहेगा फ्रेंट्स अभी मैंने आप लोग की इसी समझने के लिए जो चारों पॉर्ट है उसको अलग-अलग नाम दिया है A B C D करके तो आप लोग क जो पॉसेशन है फ्रंट सीटेप पॉसेशन में है तो आपका वाल का ओपनिंग क्लोस इस तरह कंटिन्यू ऑपन रहते है ए दो पॉर्ट वाल का जो फ्रंट सीटेप पॉसेशन हमको यूस करना पडता है अगर system कुछ pump down करने का है तो pump down करने के लिए आपको liquid line valve front seat करना पड़ेगा और उसका बात में pump down होने का बात में discharge जो valve है उस टेमें front seat करके रखना पड़ेगा और दूसरा है अगर आपको compressor निकालना का है तो compressor का suction या discharge valve front seat करके तो आपको compressor isolate कर सकते हैं front seated position में आपका जो compressor कभी भी चालू नहीं करने है अगर चालू करेगा compressor का relief valve ओपन होने के chance है इसलिए कभी भी compressor चालू करने के पहले suction discharge service valve back seat करके उसका बात में ही compressor चालू करना है service valve को दूसरा position है back seat position service valve को back seat करने के लिए इसका जो stem है जैसा आप वीडियो में दिखता है इसका जो stem को पूरा आंटी क्लोक्वाइस last तक गुमाएगा तो है जो इसका position back seat position में आ जाएगा नहीं में यह compressor running time है इसका जो valve को position back seat रहना चाहिए अभी यह जो service valve है इसका जो position है पूरा तरह से back seat हो गया है अभी उसका देखे कि इसका position कैसे रहता है stem का position और उसका जो valve का position कैसे रहता है हम लोग देखेंगे अभी यह stem पूरा बाहर निकला है और यह जो front seating भी बाहर आया है यह position को बोलता है back seated position back seated position में इदर से gas sender हो जाएगा और इदर से compressor में चलेगा जाएगा और यह port जो है बंद रहेगा यह port यह जो port है यह open रहेगा back seated position में valve का जो opening इस तरह रहेगा यह जो service port है जो stem का पास जो service port है D वो सिर्फ बंद रहेगा बाकी तीनों port है आपस में open रहेगा यह BC open रहेगा साथ में compressor running time है valve का जो position back seated रहता है अगर आपको service valve का यह जो port यूज़ करने के लिए जैसा आपको pressure check करने का है कुछ gas charging करने का है तो आप यह port यूज़ करने के पहले सबसे पहले आपको valve को back seat करने है उसका बात में जो भी gauge लगाने के gauge लगा के फिर उसको cracked position में रखे फिर use करने है नई तो उसमें से ग्यास आने के chance है service valve का तीसरा position जो है cracked position है service valve को cracked position में करने के लिए जो service valve जो है back seated position से इसको दो round आगे गुमाना है जैसा आप देख सकते है इस तरह से cracked position में करने के लिए back seated position से तोड़ा दो round clock waste में गुमाएगा तो एक cracked position में valve आ जाएगा service valve का एक cracked position में जो service valve के जो दो service port और दो main port है यह पूरा open रहता है यह जो position mainly use करता है service purpose के लिए क्योंकि कुछ ग्यास डालने का है अगर कुछ pressure चेक करने का है तो आपको compressor भी running होना चाहिए और refrigerant भी flow होना चाहिए friends उमीद करता हूं जो service valve का जो function है और कैसा use करना है आप लोग को समझ में आया होगा अगर आपको वीडियो पसंद आ गया तो चानल को जरूर subscribe कीजे like कीजे, share कीजे, comments कीजे यह जो चानल पर है HVAC and electrical के वीडियो आता रहेगा thank you for watching the video